Hello guys, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, जैसा कि यहाँ पर Delhi Forest Guard की जो Answer key थी उसकी डेट पहले से यहाँ पर मेंशन करा गया था और आज यहाँ पर ग्यारह तारीख है और आज ही आपके यहाँ पर Answer key के लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है। तो चेक आपको कैसे करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको ये लिंक दे रहा हूँ, आप जाकर डायरेक्टली उस पर क्लिक करोगे लॉगिन पेज पे पहुँच जाओगे। यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है, अपना यूज़र आईडी डाल देना और पासवर्ड डाल के लॉगिन करके अपना Answer key आप चेक कर सकते हो। ऑल्सो इस वीडियो में बात करेंगे यहाँ पर रिजल्ट डेट के बारे में कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा। ये तो अपने डेट पे आ गया, आपका रिजल्ट कब तक आएगा और जो सर्वे है वो भी इस वीडियो में होने वाला है, तो आपको पार्ट कैसे लेना है उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर देख लो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप यहाँ पर ऑब्जेक्शन राइज कर सकते हो, ठीक है। फोर्थ डेज तक आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, यहाँ पर ऑब्जेक्शन राइज कर सकते हो, मेंशन करा गया है, यानी कि आप चार दिन तक आपत्ति यहाँ पर दर्ज कर पाओगे, ठीक है। आज से यहाँ पर लिंक आपका एक्टिवेट हो गया है, तो आप चार दिन तक यहाँ पर आपत्ति दर्ज कर पाओगे, यानी कि जिस भी क्वेश्चन पे आपको डाउट लग रहा है ऑब्जेक्शन राइज कर पाओगे, ठीक है, चार दिनों तक। तो यहाँ पर इसका पूरा प्रोसेस दिया गया, आप रीड कर सकते हो और जो भी आपका यहाँ पर डाउट्स है या जो भी आप ऑब्जेक्शन राइज करना चाहते हो उस पर ऑब्जेक्शन राइज कर सकते हो। अब यहाँ पर बात करते हैं हम लोग रिजल्ट डेट के बारे में और आपके सर्वे के बारे में। तो गाइस अब बात करते हैं इसकी प्रीलिम्स रिजल्ट यानी कि पीटी रिजल्ट के बारे में, ठीक है। जो आपका एग्ज़ाम है एक ही एग्ज़ाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल होगा। तो अभी जो आपके रिजल्ट है उसके बारे में बात कर रहे थे कि ये कब तक आउट की जाएगी। देखो जैसे ऑफिशियल डेट यहाँ पर इसके बारे में मेंशन था, एक्सपेक्टेड था कि आज ग्यारह तारीख का इसका Answer key यहाँ पर आ जाएगा, तो आज यहाँ पर इसकी Answer key भी रिलीज़ कर दी गई है। और इसका अगर हम बात करें रिजल्ट डेट की, एक्सपेक्टेड डेट क्या है, तो रिजल्ट डेट में मेंशन था सिर्फ आपका अप्रैल, ठीक है। ये नहीं आप मेंशन है कि आपका अप्रैल के फर्स्ट वीक में आएगा या सेकेंड वीक में आएगा। एक्सपेक्टेड डेट जो मेंशन है वो आपका अप्रैल मेंशन है और चार दिन के अंदर ही आपका ऑब्जेक्शन राइज यहाँ पर ले लिया जाएगा। तो प्रोसेस काफ़ी अच्छी है यहाँ पर चल रही है अगर बात करें तो। तो आपका जो यहाँ पर रिजल्ट है वो अप्रैल के लास्ट वीक तक कंफर्म है, डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। अप्रैल के लास्ट वीक तक आपका यहाँ पर रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा। जिस तरीके से यहाँ पर प्रोसेस चला है काफ़ी अच्छा प्रोसेस रहा है। अभी Answer key भी आपका बहुत जल्द आ गया, ऑब्जेक्शन राइज भी लिया जा रहा है, तो आपका यहाँ पर जो रिजल्ट है वो अप्रैल के लास्ट वीक तक कंफर्म यहाँ पर रिलीज़ हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर कट ऑफ सर्वे में पार्ट कैसे लेना है, इससे पहले मैंने कट ऑफ की वीडियो बनाई थी, जिसमें मैंने आपको बताया था कि आपकी कट ऑफ क्या रह सकती है, वो आपका यहाँ पर जो अटैम्प्ट था उसके बेसिस से बताया। अब यहाँ पर सभी लोगों को अपना रॉ मार्क्स पता चल चुका होगा, तो आपको क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना, आपको बस वीडियो के यहाँ पर कमेंट सेक्शन में जाना है और अपना कैटेगरी कमेंट करना है और ऑल्सो आपको कमेंट करना है अपना शिफ्ट, कौन से शिफ्ट में कौन से दिन आपका एग्जाम हुआ और अपना अटैम्प्ट कर, यहाँ पर करेक्ट जो आपका यहाँ पर रॉ मार्क्स आ रहा है वो जरूर से कमेंट कर देना है। इससे क्या होगा, हमें ये पता चलेगा कि कौन सा शिफ्ट आपका हार्ड था, जिसके बेसिस पर ये भी यहाँ पर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन से शिफ्ट को सबसे ज़्यादा यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलेगा गाइज। तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना ताकि यहाँ पर पता चल सके और इसी तरीके से आप सर्वे में पार्ट ले सकते हो। मैंने सोचा कि फॉर्म क्रिएट करते हैं, फिर यहाँ पर फॉर्म क्रिएट करने में एक दिक्कत है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बस अंदाज़ा लगा देते हैं या फॉर्म में गलत डिटेल भी फिल कर देते हैं। तो कमेंट करने के तरीके से ये भी यहाँ पर पता चलेगा कितना लोग सही बोल रहे हैं, ठीक है। तो सिंपल यहाँ पर प्रोसेस रखते हैं, वो थोड़ा सा यहाँ पर लेंथी प्रोसेस हो जाएगा। सिंपल प्रोसेस रखते हैं कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, अपना शिफ्ट वगैरह कमेंट करो, ताकि यहाँ पर कंफर्मेशन मिल सके कि कितने यहाँ पर अटैम्प्ट, कितने यहाँ पर आपके रॉ मार्क्स आ रहे हैं और कितना यहाँ पर शिफ्ट हार्ड रहा है, कौन सा शिफ्ट हार्ड रहा है, उससे भी यहाँ पर क्लियर होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों में ताकि सभी के पास पहुँच सके और सभी इसमें पार्ट ले सकें। तो मिलते हैं गाइज़ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.